Hello friends, welcome to export import learning channel. और आज के सेशन में हम समझेंगे job responsibility. Okay, so company है royal agro mart private limited, जिसकी जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटी को हमने दो तीन सेशन में डिवाइड किया है। ठीक है, जो जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटी वो export Import मैनेजर की है। ठीक है, तो क्या क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है वो इस सेशन के थ्रू हम समझ लेते हैं। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं सेशन को। Job highlights. Okay, so what are the job highlights? Job highlights are the the responsibility the ends when data in report is complete from start of the shipment till the safe delivery. Okay, so यहाँ पे क्या है, रिस्पॉन्सिबिलिटी कहाँ से एंड होगी, कहाँ पे एंड होगी, जब शिपमेंट सेफली डिलीवर हो जाएगी। ठीक है, तो यहाँ पे क्या शिपमेंट हमने export किया, as per custom rules we have prepare the set of document for the custom. Okay, after ship and sell जो भी इंटरनल एक्टिविटी है वो हमने कंप्लीट की। ओके, और इसकी जो एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी जो रहेगी वो क्या है कि जब शिपमेंट सेफली डिलीवर हो गई, अगर शिपमेंट आपकी सेफली डिलीवर नहीं है, ओके, तो देन सेफली डिलीवर नहीं है तो व्हाट विल हैपन, इसमें आपको फिर से एक कंप्लेंट या रिक्वेस्ट जो भी होगी वो फॉलो करना पड़ेगा और वो स्टेप चलती जाएगी। लेकिन अगर शिपमेंट आपकी सेफली सेफली डिलीवर हो जाती है, ठीक है, देन इन दैट केस आपकी जो प्रोसेस पूरी यहाँ पे export की एग्जीक्यूट हो जाती है। ठीक है, तो इसमें क्या क्या रहता है वो समझ लेते हैं। इसमें आपका रहेगा रिपोर्ट, आपको जो प्रिपेयर करनी है वो कैसे होगी, डेटा रिपोर्ट बनानी है। ठीक है, तो डेटा रिपोर्ट में क्या प्रिपेयर करना है, date of dispatch, okay, then date of custom clearance, hand out to concur date, shipment sale date मतलब SOB date, okay, and you can also mention the date detail like via through shipment, transshipment, if shipment is transshipment then via port and like that, then delivery. Okay, so this data report we need to prepare accurately. Okay, तो ये एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है जो मैं प्रॉपरली मेंटेन करनी है। जब ये रिस्पॉन्सिबिलिटी कब खत्म होगी, जब शिपमेंट फाइनली डिलीवर हो जाएगी। अब बात करते हैं सेकेंड रिस्पॉन्सिबिलिटी। ठीक है, तो what is the second responsibility?
Should keep a track till delivery ends. Close by entering the data in report should have real time data availability. Okay, तो Real time data availability मतलब कि आपका जो डेटा है वो रियल टाइम होना चाहिए। कब आपने फैक्ट्री से निकाला, ओके, कब custom clearance हुई, ठीक है, कब आपका वहाँ पे कार्गो में लोड हुआ, इसके अलावा शिप पे कब चढ़ा, तो ये टाइम आपका एक्यूरेट होना चाहिए, real time. What is the mean of real time? Accurate time. ऐसा नहीं कि आज शाम को शिपमेंट डिलीवर हो, मतलब आपका एसओबी हुआ तो आप कल की डेट डाल दो, आपको रियल टाइम टाइम डालना है सो दैट कि आपकी जो इन्फॉर्मेशन वो एक्यूरेट हो। तो यहाँ पे हमने ये समझने की कोशिश की दोनों इसमें कि आप जो डेटा प्रिपेयर कर रहे हो, ठीक है, वो आपका एक्यूरेट होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे हम पढ़ रहे हैं job responsibility of the Royal Agro Mart Private Limited, ठीक है। तो यहाँ पे दो रिस्पॉन्सिबिलिटी हमने समझने की कोशिश की है। अब हम नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। Always check check always the checklist of each document should be sign. Okay, जैसे कमर्शियल इनवॉइस आपने साइन करवा लिया, ओके, तो यहाँ पे हर चीज की एक चेकलिस्ट प्रिपेयर की जाएगी और उसके हिसाब से आपका वो डॉक्यूमेंट साइन होना चाहिए, क्योंकि बिकॉज ऑफ दैट कि हम जब भी export करते हैं उसका रिकॉर्ड हमें चाहिए, ठीक है। रिकॉर्ड किस लिए चाहिए? आपके समझ लो अच्छा जो जो गवर्नमेंट के लाइसेंस एक्टिविटी के लिए, ठीक है, या फिर फ्यूचर ऑडिट के लिए, तो सारा हमें मेंटेन करके रखना। तो हमें इस फाइल को कैसे करना है, इसने जो लिखा है इस पर always checklist of each document should be signed, okay, and kept the with the shipping documents, okay, record. तो यहाँ पे समझने की बात है कि जब हम चेकलिस्ट प्रिपेयर कर रहे हैं तो उसमें हमें लिखना है, जैसे फाइल बनाई हमने, फाइल में कैसे प्रिपेयर करना है कि हमने ये डॉक्यूमेंट लगा दिया। जैसे सबसे पहले हमारे पास परचेज ऑर्डर आया, फिर परफॉर्मा इनवॉइस, सबसे पहले हम परफॉर्मा इनवॉइस बनाए, देन परचेज ऑर्डर आया, उसके बाद हमने इनवॉइस कमर्शियल इनवॉइस और पैकिंग लिस्ट बनाई। तो we need to keep the checklist and we उस चेकलिस्ट के हिसाब से हम उस फाइल में टिक करते जाएंगे कि ये डॉक्यूमेंट कंप्लीट है, ये डॉक्यूमेंट कंप्लीट है, ऐसे कर करके वो फाइल हम कंप्लीट रिकॉर्ड उसका बनाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट आपका यहाँ पे आता है file all document should be done in right time. Okay, right time means जैसे आज हमने डिस्पैच किया तो आज के जितने भी डॉक्यूमेंट है we should be file that document in particular file at the same time. ऐसा नहीं कि आज हमने डिस्पैच किया और हम सोचते हैं कि कल हमने ये जो आज की फाइल है वो कल हम बना लेंगे, ऐसा नहीं। जो इस रिस्पॉन्सिबिलिटी के according we must complete this activity on the same time.
ठीक है, तो यहाँ पे हमने दो एक्टिविटी इस सेशन इसमें समझी और टू मोर एक्टिविटी हमने सेकंड वाले पेज पे समझी। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि हमें इन चीज़ों का काफ़ी ध्यान रखना होता है, ठीक है, जब भी हम इस, इस काइंड की, इस टाइप की जॉब को करते हैं, ठीक है, और हमारी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है तो हमें इनका फॉलो करना होता है। सो गाइज इस सेशन में हम इतना ही समझेंगे। इस सेशन का सेकेंड पार्ट होगा वो हम नेक्स्ट क्लास में समझेंगे, ठीक है। सो गाइज आगे के जो भी सेशन है वो स्टेप बाय स्टेप समझने की कोशिश करेंगे, क्योंकि इसमें इस जॉब, जो जॉब के रिलेटेड जो आई थी मैंने export Import मैनेजर के लिए, वो royal agro mart private limited है, जो कि हमें एक मेल आया था, तो उसमें रिस्पॉन्सिबिलिटी लिखी हुई थी, तो हम उस रिस्पॉन्सिबिलिटी को वन बाय वन समझने की कोशिश करें। So guys thank you for watching the session, we will meet in the next session. Thank you for watching the session. Have a nice day.